हाय एवरीवन, क्या आप लोग भी वेट से परेशान हैं? यस, सबका वेट बढ़ रहा है आजकल। आजकल की जो हमारी सीडेंट्री हैबिट्स हैं, जो हमारी ईटिंग हैबिट्स हैं, जो हमारा लाइफस्टाइल है, we are all party goers, इन सब की वजह से हमारा जो पूरा शेड्यूल है, हमारा हमारी खुद की बॉडी कंफ्यूज है कि हम कर क्या रहे हैं, हम क्या खा रहे हैं, कब खा रहे हैं, एकदम से डाइटिंग करते हैं, एकदम से बिंज ईटिंग करते हैं, बिंज ड्रिंकिंग करते हैं। तो इन सब प्रॉब्लम्स की वजह से आप कहीं ना कहीं अपनी हेल्थ भी ख़राब कर रहे हैं और आपका पेट निकल रहा है, आपको लग रहा है कि मुझे सुस्ती लग रही है, पूरे दिन मैं सुस्त रहती हूँ या सुस्त रहता हूँ, कुछ भी कर लो कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अगर आप डाइटिंग करते हैं तो आपको वीकनेस लगती है, अगर आप एक टाइम का खाना स्किप करते हैं आपको गैस बन जाती है, ब्लोटिंग हो जाती है, या फिर आपको इनडाइजेशन हो जाता है। और उसके बाद जब आप थोड़ा वेट लॉस करने के बाद वापस नॉर्मल खाना शुरू करते हैं तो आपका वेट एकदम से बढ़ता है, फिर आप डिप्रेशन में जाते हैं, एनजाइटी में जाते हैं। तो इन सब प्रॉब्लम से कैसे जूझना है आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी, इसको एंड तक जरूर देखिएगा। पांच चीज़ें हमारी लाइफ में हमको इन्फ्लुएंस करती हैं। एक तो हम किस फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं, यानी कि हमारा जो एनवायरनमेंट है हमारे चारों तरफ क्या है। अगर हमारे पेरेंट्स बहुत पार्टी गोअर्स हैं, हमारे पेरेंट्स को लगता है कि हम आ, बाहर जाएं, खाना खाएं, हफ्ते में दो तीन बार बाहर का खाना खाएं, या हमारे घर में स्पाइसी फूड बहुत ज़्यादा बनता है, या फिर पेरेंट्स बहुत हेक्टिक लाइफ शेड्यूल वाले हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अपना ही बता दूं, हमारा बहुत हेक्टिक लाइफ शेड्यूल है, बहुत हेक्टिक रहता है, इसलिए हमारी ईटिंग हैबिट्स अलग रहते हैं, हमारे बच्चे भी वही देख के बड़े होते हैं, तो फूड हैबिट्स चेंज हो जाती हैं, बाहर का खाना ज़्यादा आ जाता है, कई बार हेल्दी फूड की जगह अनहेल्दी फूड भी आ जाता है, कोशिश करने के बावजूद भी वो नुकसान कर जाता है। तो एक तो हो गया आपका एनवायरनमेंट। दूसरी चीज़ आपका जेनेटिक्स, सब कुछ सही होते हुए भी आप में मोटापा आ रहा है या फिर आपकी हेल्थ सही नहीं है, सिर्फ मोटापा ही नहीं, आप पतले भी बहुत हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स भी आती हैं, वेट हमेशा बढ़ता ही नहीं, वेट कम भी होता है। तो जेनेटिक्स भी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, आपके हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तीसरा होता है आपकी स्लीपिंग हैबिट्स, आपके इमोशनल फैक्टर्स, आपका स्ट्रेस लेवल, आपका एंजाइटी लेवल, आप क्या सोचते हैं, तो ये सारे आपके पर्सनल फैक्टर्स होते हैं। ज़रूरी नहीं कि आपके फैमिली में कोई प्रॉब्लम हो या आपको जेनेटिक्स में ये प्रॉब्लम हो, हेरिडिटरी फैक्टर्स हो या आपके फ्रेंड्स एनवायरनमेंट ऐसा हो, नहीं, आप खुद ऐसे हैं, तो वो आपका खुद का एक पर्सनल बिहेवियर हो गया। चौथी चीज़ होती है आपकी खुद की हेल्थ कंडीशन। हो सकता है आपको ऐसी कोई बीमारी हो, कोई एलर्जी हो, जिस वजह से आप कोई पर्टिकुलर फूड नहीं खा पा रहे हैं, कोई पर्टिकुलर फूड ज़्यादा खा रहे हैं, आपको मेडिकेशंस चल रही है, फॉर एग्जांपल स्टेरॉइड्स। अगर आप स्टेरॉइड्स ले रहे हैं तो आपका वेट बढ़ेगा, आपका फेस भी बड़ा हो जाएगा। अगर आपने नोटिस करा हो तो पिछले कुछ महीने से आ, ये समझ लीजिए साल की शुरुआत में, पिछले साल की शुरुआत में 2023 में मेरा फेस थोड़ा ब्लोटेड हो गया था। मेरी वीडियोस में आपको मेरा फेस बड़ा दिखेगा क्योंकि मैं खुद स्टेरॉइड्स पे आ गई थी। कारण ये है कि जब मुझे बैक एक बहुत ज़्यादा हो रहा था तो मेरे को कोई मेडिसिन सूट नहीं हो रही थी, तो वन टू टू मंथ्स के लिए मेरे को स्टेरॉइड पर रखा गया था। उसकी वजह से मेरा वेट गेन भी हुआ, मेरा फेस भी बड़ा हुआ। तो ऑब्वियसली इन सब चीज़ों की वजह से आपका वेट गेन हो सकता है। तो हेल्थ कंडीशंस एंड मेडिकेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। पांचवी चीज़ होती है आपका खुद का सटाइटी सेंटर, यानी कि आपको कितनी भूख लग रही है, आप क्या एक्टिविटी करने के बाद क्या खाना पसंद करते हैं। कुछ लोग थक कर आते हैं उनको हाथों हाथ मीठा चाहिए होता है, कुछ लोग थक कर आते हैं उनको हाथों हाथ कुछ प्रोटीन चाहिए होता है।
दूध चाहिए होता है या फिर प्रोटीन शेक चाहिए होता है। तो ये आपकी पर्सनल एक इंडिविजुअल जो आपकी टेस्ट बड्स हैं टंग की, उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि आपको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है। ये प्रॉब्लम सिर्फ लेडीज़ में नहीं, आदमियों में भी होती है। तो ये जो वीडियो है हम सिर्फ लेडीज़ की तरफ कॉन्सेंट्रेट नहीं कर रहे हैं। येस ऑफकोर्स लेडीज़ में ज़्यादा होती है क्योंकि उनमें हार्मोनल प्रॉब्लम्स बहुत होती है। हार्मोन्स को हम पता नहीं कितनी बार डिस्कस कर चुके हैं। लेडीज़ में मीनोपॉज, लेडीज़ में प्यूबर्टल चेंजेस, लेडीज़ में मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स जिसमें बहुत ज़्यादा ब्लोटिंग होती है, प्रोस्टाग्लैंडिन्स रिलीज होते हैं, प्रोजेस्ट्रॉन हाई जाता है तो वेट गेन होता है, प्रेगनेंसी, लैक्टेशन जब वो दूध पिला रही होती है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स मेल्स में नहीं होती है। प्लस स्ट्रेस और इमोशंस फीमेल्स में ज़्यादा होता है, मेल्स में कम होता है। अब इसको कैसे फाइट किया जाए? आपने डाइटिंग कर ली, आपने योगा कर लिया, आपने क्रैश डाइटिंग कर ली, आपने जिमिंग कर ली, उसके बाद भी कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा, you are back to square one. सबसे पहले अपनी प्लेट का साइज़ छोटा करिए। आप अपना जो प्लान बनाएंगे वो डाइट प्लान ना बनाएं, आप अपना ईटिंग प्लान बनाएं कि मैं पूरे दिन में क्या खाऊंगा या क्या खाऊंगी, ये नहीं कि डाइटिंग कब करूंगी। Then you have to move, जितना खा रहे हैं उसको बर्न करिए। लेबल रीडर बनिए, बिकम अ लेबल रीडर, यानी कि देखिए आप जो खा रहे हैं उसमें कितनी कैलोरीज है जो खरीद रहे हैं। इसके साथ कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगी जो कि आप अपनी लाइफस्टाइल में डालिए जिससे कि आपका फैट मेल्ट होना शुरू हो। Fytika का Let It Melt,
Fytika का Let It Melt एक बहुत ही अच्छा सप्लीमेंट है।
जो कि आपके फैट को मेल्ट करने में हेल्प करेगा। इसको लेने का तरीका है कि पूरे दिन में दो टैबलेट आपको खानी है, एक सुबह और एक शाम। इसको आप हल्के गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। कम से कम तीन महीने लीजिए। डाइट का ध्यान रखिए जो आप खा रहे हैं और साथ में माइल्ड एक्सरसाइज करिए। ऐसे फ्रेंड्स बनाइए जो कि फिटनेस फ्रीक्स हों, जिनको खुद फिट रहने का शौक हो, ये नहीं कि बिंज ईटर्स हों। आप प्रोसेस्ड फूड से दूर रहिए। कोशिश करिए कि जिन कपड़ों में आप घुस नहीं पा रहे उन कपड़ों में घुस पाएँ, उस पर फोकस करिए रादर देन कि आप बार बार रोज वेइंग मशीन पर खड़े हो जाएं। वेइंग स्केल कुछ नहीं बताएगा, वो आपका वाटर रिटेंशन भी बताएगा, बट मेन चीज़ ये है कि जिन कपड़ों को आप नहीं पहन पा रहे उनमें घुसने का टारगेट बनाइए। अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट की जो कि बहुत ही वंडरफुल प्रोडक्ट है। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि बिल्कुल नेचुरल है, आयुर्वेदिक है। इसमें आपकी जो प्रॉपर जो बॉडी के संतुलन है वो मेंटेन रहेगा, आपका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। नेचुरल तरीके से आपका फैट को ये मेल्ट करेगा, जो ऑलरेडी आपका जमा हुआ फैट है उसको मेल्ट करने में हेल्प करेगा। साइड इफेक्ट्स नहीं है, इसलिए आप इसको आराम से कंटिन्यू कर सकते हैं तीन से चार महीने और एक जनरल वेलबींग आपको रहेगा। ये आपका metabolism बूस्ट करेगा। metabolism बूस्ट होगा तो जो आप जो भी खाएंगे वो फटाफट बर्न हो जाएगा। ये आपका जो अंदर का फैट है जो ऑलरेडी जमा हुआ है उसको यूज़ करेगा आपकी बॉडी की एनर्जी के लिए। आप यही चाहते हैं ना कि आपको जो एनर्जी चाहिए वो खाने से ना मिले, खाने से ना मिलके जो आपके ऑलरेडी स्टोर्ड है उसको यूज़ किया जाए तो वो मेल्ट हो जाएगा। देन ये आपके सटाइटी सेंटर यानी कि जो आपको भूख लगने का जो सेंटर है दिमाग में उसको स्टिमुलेट करके बताएगा कि बस भूख अब नहीं लगेगी, ठीक है, अब आपको नहीं खाना है, तो आपकी cravings कम हो जाएंगी। अब इसमें गार्सिनिया कंबोजिया है, इसमें त्रिफला है, इसमें जीरा काली है, ग्रीन कॉफ़ी है और पाइपरीन है। अब इनके क्या फ़ायदे मैं आपको एक एक करके बताती हूँ फटाफट। गार्सिनिया कंबोजिया, गार्सिनिया कंबोजिया एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपके फैट को बनने नहीं देगा, प्रोडक्शन नहीं करने देगा और आपकी एपेटाइट को रेगुलेट करेगा। त्रिफला क्या करेगा, इसमें तीन फ्रूट्स होते हैं, त्रिफला कॉम्बिनेशन होता है तीन फ्रूट्स का, ये आपकी डाइजेशन को अच्छा करेगा, ब्लोटिंग कम करेगा और वेट मैनेजमेंट में हेल्प करेगा।
जीरा काली, जीरा काली आपके बावल को रेगुलेट करेगा, यानी कि कॉन्स्टिपेशन से बचाएगा, तो उसकी वजह से आपको ब्लोटिंग नहीं होगी, आपका वेट संतुलित रहेगा और आपको बेकार की बीमारी जैसे कोलेस्ट्रॉल बढ़ना, शुगर बढ़ना, ये नहीं होगा। ग्रीन कॉफ़ी में कफीन और क्लोरोजेनिक एसिड है जो कि आपके वेट को और आपके मेटाबॉलिक फंक्शन को रेगुलेट करेगा। और लास्ट में पाइपरीन जो कि काली मिर्च होती है, ये फैट को रिड्यूस करता है, metabolism बढ़ाता है और इसकी एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो Fytika जरूर लीजिए, अपनी लाइफस्टाइल में इसको डालिए। दिन में दो बार खाइए आप इसको, आधे घंटे पहले, खाना खाने के आधे घंटे पहले थोड़े से गुनगुने पानी के साथ लीजिए। अपने फिजिशियन से भी पूछ लीजिए, जो आपके डॉक्टर हैं उनसे ज़रूर पूछ लीजिए। और क्योंकि ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, दो से तीन महीने आपको लेना है। और यही क्यों चूज़ करना है, क्योंकि ये बिल्कुल हेल्दी तरीके से आपकी सिस्टम में जाएगा और आपको वेट मैनेजमेंट में हेल्प करेगा। अब मैं आपको लास्ट में बताती हूँ कि और क्या चीज़ें हो सकती हैं अपार्ट फ्रॉम दिस मेडिसिन, जो मैंने आपको तरीके बताए हैं कैसे आप अपना वेट कम कर सकते हैं नेचुरल खाने से। आपके कौन से ऐसे खाने की प्रोडक्ट्स हैं जो आप नॉर्मल अपनी डाइट में लेते हैं जिनसे कि वेट कम होता है। पहली बात तो मान के चलिए आप जितना पानी पियेंगे आपको भूख कम लगेगी। इवन Fytika भी अगर आप ले रहे हैं तो आपको साथ में दो से तीन लीटर पानी पीना है। पानी पीने से metabolism फास्ट रहता है। आप जितना भूख लगती है आधी तो वो प्यास होती है, तो अगर आप पानी पी के उसको कम कर देंगे तो आपको भूख कम लगेगी। सेकेंड है एप्पल। एप्पल से आपको बहुत जल्दी फुलनेस होती है और एप्पल में बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स है, वो फैट को कम करता है। फिर आता है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल एक अकेला ऐसा फ्रूट है जो कि आपके फैट को बर्न करता है, उसमें नेगेटिव कैलोरीज होती हैं। Then dairy products. Dairy products में जैसे दूध हो गया, दही हो गया, ये सब प्रोटीन में हाई होते हैं। तो हाई प्रोटीन होगी तो आपको ऑलरेडी अंदर बॉडी में एक सेटिस्फैक्शन रहेगा कि मैंने बहुत खा लिया। जैसे सोया खाते हैं तो कितनी जल्दी हैवी हो जाता है, उसी तरह से न्यूट्रेला खाते हैं, न्यूट्री नगेट खाते हैं, तो हाई प्रोटीन डाइट से आपको हमेशा भूख कम लगेगी। और हाई प्रोटीन क्या होता है, फिश हो गई जो लोग नॉनवेज खाते हैं, या फिर चिकन हो गया, एग हो गया, या फिर जो लोग वेजिटेरियंस हैं उनके लिए लेंटिल्स हो गए, जितने भी लेग्यूम्स वाले प्लांट्स हैं जैसे आ, मटर हो गई, बीन्स हो गई, ये जितने भी लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं इन सबसे आपको भूख कम लगेगी और हाई प्रोटीन मिलेगा। फिर ओट्स। ओट्स मैंने कई बार बताया, जो हेल्दी ओट्स होते हैं वो है तो कार्बोहाइड्रेट्स बट वो हेल्दी हैं और आपकी बॉडी में जाके फूलते हैं, फुलनेस कराते हैं, तो आपको डेफिनेटली सटाइटी होगा, आपको भूख नहीं लगेगी और वेट लॉस में हेल्प करेगा। और एक बहुत अच्छा फ्रूट है जो कि हमारी कंट्री में अवेलेबल नहीं है, जो कि एवोकेडो है। एवोकेडो कहीं कहीं शायद बाहर से इंपोर्ट होता होगा तो कुछ कुछ सिटीज़ में पॉसिबल है मिल जाए, बट बाहर की कंट्रीज़ में इसको बहुत अच्छे से, बहुत मन से खाया जाता है, अलग अलग तरीके से बनाया जाता है, इससे फैट मेल्ट होता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको इससे फ़ायदा हुआ हो तो आप इसको डेफिनेटली लाइक एंड शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करिए, ये सारे आपको प्लेटफॉर्म्स दिख रहे हैं। और मेरे से कंसल्ट करने के लिए, प्राइवेट कंसल्टेशन के लिए आपको या तो इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, कॉल नहीं करना है, या फिर मेरी website पर जाके पेमेंट करके आप मेरे से कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। Thank you very much.